हेलो फ्रेंड्स तो आइए झटपट से बनाते हैं मिर्चा और लहसुन की चटनी। इसके लिए हमने अठारह से बीस सूखी लाल मिर्च ली है। इसकी थोड़ी सी बीज हम निकाल लेंगे। अगर आपको स्पाइसी ज़्यादा पसंद है तो आप बीज रख भी सकते हैं फ्रेंड्स। बस कि हमने थोड़े से बीज निकाल लिए हैं, अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। अब इसमें हम थोड़ा गर्म पानी डाल के इसे दो घंटे के लिए भिगो देंगे कवर करके, ताकि ये थोड़ी नरम हो जाए। अब ये नरम हो चुकी है फ्रेंड्स। अब इन्हें एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। अब इसमें अठारह से बीस कली लहसुन की डालेंगे। एक मीडियम साइज़ का tomato चॉप करके डालेंगे। और ये सूखा काचरा है फ्रेंड्स, ये राजस्थान वगैरह में अक्सर पाया जाता है, इसे काचरी भी कहते हैं कुछ लोग। अगर आपके पास अवेलेबल हो तो इसे ज़रूर ऐड कीजिए, इससे आपकी चटनी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर नहीं हो तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। इसे हम थोड़ा कूट के डालेंगे ताकि हमें पीसने में आसानी हो। अब इसे भी काचरा को भी इसमें ऐड कर देंगे और एक फाइन पेस्ट तैयार करेंगे फ्रेंड्स। अब चार से पाँच चम्मच हमने रिफाइंड तेल लिया है, उसमें हाफ टी स्पून जीरा डाल रहे हैं, थोड़ा सा हींग डाल रहे हैं और आठ से दस कड़ी पत्ता डालेंगे। अब इसमें मिर्चा और लहसुन की पेस्ट को ऐड कर देंगे और एक मिनट फ्राई करेंगे। अब इसे हाफ टी स्पून नमक डालें स्वाद अनुसार। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालेंगे फ्रेंड्स और इसे एक मिनट तो और सेकेंगे। बस हमारी चटनी रेडी हो गई। आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं और इसका कलर भी कितना प्यारा आ गया फ्रेंड्स। अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ करेंगे और इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। इसे आप रोटी, पराठे और पूरी के संग खा सकते हैं और आप इसको पंद्रह से बीस दिन तक एयर टाइट कंटेनर में फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। ट्रैवल के वक्त भी इसे आप कैरी कर सकते हैं। ये चटनी ख़राब बिल्कुल नहीं होती और खाने में बहुत टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये चटनी पसंद आए तो इस रेसिपी को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को देखने के, हमारी रेसिपीज़ को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद friends. Thank you so much. हम आगे भी कोशिश करते रहेंगे कि आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेके आएँ। Thank you so much friends.